हर महीने का अंतिम रविवार सुबा के ग्यारा बजे एक आवाज जो बन गई देश की आवाज मेरे प्यारे देश स्वासियों, नमस्कार जहां होती है देश के सम्मान की बात, देश वासियों के मन की बात मुझे इस बात के भी खुशी है कि मन की बात के सौवे एपिसोड को लेकर देश के लोगों में बहुत उत्सा है 3 अक्टूबर 2014 को जब प्रधान मंतरी नरींद्र मोदी ने रेडियो पर पहली बार मन की बात की थी तब शायद ही किसी को अंदाजा था कि ये जनता से सीधे समवाद का इतना पावर्फ पियम मोदी की अपील और आहवान ने नए जनान दोलनू को जन्व दिया बात फिर चाहे स्वच्चता की हो या स्वेच्छा से लपीजी सबसीडी छोड़ने की कैशलेस एकॉनमी बनाने का आवान हो या फिर बेटियों की रक्षा और हक्त की बात मन की बात ने सबके प्रयासों से आत्म निर्भर भारत अभियान को आगे बढ़ाया तो ये देश की विजह यात्रा के साथ सेलिब्रेशन और साथ ही मिलकर सौ वर्षों की सबसे बड़ी चुनाउते का सामना करने का जरिया भी बना मेरे देशवासियों जब तक हम चलने का संकल्प नहीं करते हम खुद खड़े नहीं होते हैं तब रास्ते दिखाने वाले भी नहीं मिले हमें उंगली पकेड़े चलाने वाले नहीं मिले के चलने की शुरुवात हमें करनी परोई कि ये सारा मेरा बाचित करने का इराद एक मन की बात 25 भारती भाशाओं 29 बोलियों और अंग्रेजी के अलावा 11 विदेशी भाशाओं में भी प्रसारित होता है एक राश्ट्रीय सर्वे के मताबिक देश के करीब 96 प्रतिशत लोग मन की बात कारिक्रम के बारी में जानते हैं सौ करून से ज्यादा देशवासियों ने मन की बात कम से कम एक बार सुना है 65 फीसदी देशवासी हिंदी में तो 35 फीसदी लोग शेत्री भाशाओं या अंग्रेजी में ये कारिक्रम सुनते हैं सर्वे के मुताबिक 63 फीसिदी लोग ये मानते हैं कि मन की बात के चलते देश को लेकर उनका दृष्टिकून साकारात्मक हुआ है 55 फीसिदी लोगों ने ये माना कि कारिक्रम के चलते वो पहले से ज्यादा जिम्मेदार और बहतर नागरिक बने है कम्यूनिकेशन के दुनिया में इस कारिक्रम ने नए मान दंड गड़े तो इसके माध्यम से देशवासियों के सुझाव सीधे पियम मोदी तक पहुंचे सुमे एपिसोड तक के अनुवरत सफर में मन की बाद ना सिर्फ विकसित होते देश की विकास यात्रा को गति दे रहा है बलकि भारतवासियों के संकल्प की सिध्धी का माध्यम भी बन रहा है आईए मन के बाद के सुमे एपिसोड के मौके पर मिलते हैं रविवार 30 अप्रैल सुबह 11 वजे अधिक सेदिक संख्या में इस एतिहासिक पल के साक्ष बनते हैं और बनाते हैं एक अभूत पूर्व किर्दिमान और हाँ इस अवसर को और भी यादकार बनाते हुए आप अपनी फोटो नमो अयप पर अवश्य डालें